आज मुझे बहुत तेज बुखार था और बुखार से मैं इतनी तप रही थी कि मैं अपने मालिक, जो कि एक हिजड़ा है और उसका नाम चंदा है, मैं उसके कमरे में नहीं जा सकी और रोज रोज जो काम वह मुझसे करवाता था वह न कर सकी। जिस काम को करते करते मुझे हर रात शर्मसार होना पड़ता था, क्योंकि न जाने क्यों मुझे बहुत घबराहट होती थी। बुखार के कारण मुझे नींद आ गई थी। चंदा माँ ने मुझे दवाई दे दी थी ताकि मैं अच्छे से सो जाऊँ, लेकिन फिर अचानक रात को मेरी नींद खुल गई। मुझे बाथरूम जाना था। जब मैं बाथरूम जाने के लिए उठी तो चंदा माँ के कमरे से मुझे जोर जोर की आवाज़ आ रही थी। यूँ तो हर रात बारह बजे तक मैं गहरी नींद सो जाती हूँ, पर आज बुखार की वजह से मेरी नींद खुल गई थी और ऐसे अजीब आवाज़ सुनकर मुझे बहुत डर लगने लगा। मेरा जी घबराने लगा था। मैंने सोचा, चंदा माँ ठीक तो है ना, आखिर उनकी सिसकियाँ क्यों आ रही है? मैं उसके कमरे के पास गई तो देखा दरवाज़ा हल्का सा खुला हुआ था। हिम्मत करके मैं हल्का सा पर्दा हटाकर जैसे ही अंदर झांका तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मैं वहीं खड़ी खड़ी कांपने लगी थी और मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि चंदा माँ, जिसने मुझे बचपन से पाला है, वह उस रात में यह सब कुछ करती है। पर क्यों? उनका शरीर तो मैंने कभी सोचा भी न था कि दुबई आकर मैं हिजड़ा लोगों के जीवन के उस राज तक पहुंच जाऊंगी जिसकी खबर आम लोगों को नहीं है। मैं अठारह साल की हो गई हूँ और पिछले छह सालों से चंदा माँ के पास हूँ। चंदा माँ के कमरे में आज मैंने जो चीज़ देखा था, मेरा दिल बहुत घबरा रहा था। मैं डर के मारे अपने कमरे में आ गई थी और किसी तरीके से मैं करवट बदलकर वह रात बिताई थी। चंदा माँ के कमरे से वह आवाज़ बार बार आ रही थी, जिससे मैं चद्दर के नीचे बिल्कुल दुबक गई थी। आज अगर मैं बीमार न पड़ती तो मुझे पता नहीं चलता कि मेरे सोने के बाद इस घर में क्या-क्या होता है। अगली सुबह जब मैं उठी तो मुझे लगा कि मेरे माथे में कोई हाथ फेर रहा है। अलसाई आंखों से मैंने देखा तो चंदा माँ सामने बैठी थी और मेरे सिर पर अपने हाथ फेर रही थी। मुझे जागता देख कहने लगी, तुम्हारी तबीयत तो आज ठीक लग रही है। मैंने हाँ में सिर हिलाया तो चंदा माँ ने कहा, उठकर तैयार हो जाओ, तुम्हें पढ़ाने के लिए टीचर आते ही होंगे। आज न जाने क्यों मैं चंदा माँ से नजरें नहीं मिला पा रही थी और मेरा दिल बहुत घबराने लगा था, लेकिन उनकी प्यार भरी बातों से मैं उठ खड़ी हुई और नहाकर तैयार हो गई। चंदा माँ के साथ नाश्ता करने के बाद मुझे पढ़ाने के लिए टीचर आ चुके थे। मेरे टीचर कमलेश भी कोई और नहीं बल्कि एक हिजड़ा ही थे। वो दिखती तो औरत जैसी थी पर हाव भाव मर्द जैसे थे। शुरू में तो मुझे उनसे पढ़ने में बहुत डर लगता था। मुझ पर बहुत गुस्सा किया करते थे, डांटा करते थे। धीरे धीरे मेरी पढ़ाई समझ में आने लगी और मेरा पढ़ाई में मन लग गया। पढ़ाई ख़त्म करने के बाद चंदा माँ से कहकर मैं बिल्डिंग से बाहर घूमने निकल गई। हमारी पूरी बिल्डिंग में अलग अलग हिजरे के फ्लैट बने हुए हैं और वह सब अक्सर शाम के वक्त इकट्ठा हुआ करते हैं और आपस में बातचीत किया करते हैं। मैं भी उन लोगों के साथ रहती हूँ तो मेरी भी सबसे दोस्ती हो गई है। घूम फिर कर जब मैं घर आई तो चंदा माँ ने मुझसे कहा, सोनिया इधर आओ, अब तुम बड़ी हो रही हो, इस तरीके से बाहर मत निकला करो, ये दुनिया सही नहीं है, ये तो तुम जानती हो किस तरीके से तुम दुबई पहुंची। मैंने कहा, चंदा माँ मुझे इस तरह हमेशा घर पर बंद रहना अच्छा नहीं लगता है, इसलिए बाहर घूमने निकल जाती हूँ। चंदा माँ ने कहा, हाँ मैं समझती हूँ, पर यूँ अकेले मत जाया करो, किसी को अपने साथ लेकर जाया करो। मैं उनसे ज़्यादा बहस नहीं करती थी क्योंकि एक वही थी जो गुस्सा तो करती थी पर मुझसे प्यार करती थी। उसने मुझसे कहा, आज रात को मेरे कमरे में आ जाना, आज तुम्हारी तबीयत ठीक लग रही है। मैंने हाँ में सिर हिलाया और फिर अपने काम में लग गई। अपने घर के कामकाज निपटाने के बाद जब मैं थोड़ी फ्री हुई तो सोचने लगी, आज रात को मुझे चंदा माँ के कमरे में जाना होगा और वही काम करना पड़ेगा जो हर रोज़ मैं करती हूँ। कल मैंने जो कुछ भी देख लिया था उसके बाद मुझे काफ़ी घबराहट हो रही थी। शाम को चंदा माँ ने मुझे बाहर बुला लिया था, जहाँ सारे हिजरे मिलकर बातचीत कर रहे थे, नाच गा रहे थे। लेकिन तभी अचानक मेरी नज़र उस शख्स पर पड़ गई जो चंदा माँ के कमरे में रात में आया था। यह यहाँ क्या कर रहा है? यह तो यहाँ नहीं रहता, मैंने मन ही मन सोचा। उसको देखते ही चंदा माँ के चेहरे का रंग नीला पड़ गया और वह जल्दी से चलती हुई उनके पास पहुंच गई। हिजरा होने के बावजूद भी चंदा माँ काफी खूबसूरत थी और वह मात्र पैंतीस साल की थी। उनके अंदर का राज मुझे पता था, पर यह आदमी कौन है, मैं इसी के बारे में सोचने लगी थी। चंदा माँ उस आदमी को एक कोने में लेकर गई और न जाने उससे क्या कहा होगा कि वह वहां से तुरंत ही निकल गया। तभी चंदा माँ की नज़र मुझ पर पड़ी तो मेरे पास आकर वह कहने लगी, ये मेरे साथ काम करता है, कुछ काम के सिलसिले में मुझे कुछ खबर देने आया था, लेकिन मैं तो सब समझ रही थी। मैंने कुछ भी नहीं कहा, बस मैं यही सोच रही थी कि आज रात भी क्या यह आदमी उनके कमरे में आएगा। मुझे बहुत डर लग रहा था। तभी एक हिजरा पलक चंदा माँ के पास आ गई। वह भी उनकी उम्र की थी। उसे अपने पास बुलाकर कुछ समझाने लगी थी, बताने लगी थी। उनमें न जाने क्या बातचीत चल रही थी कि चंदा माँ बहुत परेशान लग रही थी। कहीं पलक को उस आदमी के बारे में तो कुछ नहीं मालूम चल गया, जिस वजह से दोनों में बहस चल रही है। खैर, रात को खाना खाने के बाद नौ बजे मैं माँ के कमरे में आ गई, जो कि मेरी असली माँ नहीं थी। बस उनसे जब मैं पहली बार मिली थी उन्हें माँ कहकर पुकारा था। मेरा जन्म दुबई में नहीं हुआ था, बल्कि मुझे दुबई में बेच दिया गया था। मेरे माँ बाप बेहद गरीब थे और वह एक एक करके बच्चा पैदा करते गए। हम छह भाई बहन हो गए थे और खाने को तरसते रहते थे। जब परिवार में इतनी बुरी हालत हो गई तो कुछ दलाल मेरे माँ बाप को पैसे देकर मुझे खरीद लिया।
उस वक्त मात्र मैं बारह साल की थी। वह लोग मुझे वहाँ से उठाकर मुंबई ले आए थे। तभी चंदा माँ मुझे देखते ही आवाज़ लगाई, सोनिया आ गई तो चलिए कपड़े पहन ले। पुराने ख्यालों से मैं तुरंत बाहर आ गई और मैंने उनके हाथों से कपड़े ले लिया और कपड़े चेंज कर लिया। उन कपड़ों को पहनकर मैं पसीने पसीने हो गई थी, क्योंकि मुझे पता था कि अब मुझे क्या करना है। मेरी धड़कनें तेज हो गई थी और कल रात मैंने जो कुछ भी देखा था मेरी आंखों के सामने वही सब कुछ आने लगा, लेकिन मेरे पास और कोई दूसरा रास्ता नहीं था। चंदा माँ मेरा इंतज़ार करने लगी थी। कांपते हुए हाथों से मैंने वह सब कुछ शुरू कर दिया था। चंदा माँ एक टावल ओढ़े वहाँ लेटी थी और उनके साथ मैं वह सब कुछ कर रही थी। मेरा हाथ बिल्कुल कांप रहा था और मैं अपने मन पर बिल्कुल भी काबू नहीं रख पा रही थी। सब खत्म होने के बाद मैं फिर से अपने कपड़े बदल लिए और अपने कमरे में आकर लेट गई थी। पर मेरी आंखों में नींद नहीं थी। मुझे बस इंतज़ार था कि गहरी काली रात में आखिर चंदा माँ के कमरे में आज क्या होता है। यह जानने के लिए मेरा दिल बहुत उत्तेजित हुआ जा रहा था। करीब एक घंटे के बाद मुझे फिर से माँ के कमरे से आवाज़ आने लगी थी। मैं उठकर बाहर निकली तो देखा उनका दरवाज़ा आज भी हल्का सा खुला हुआ है और अंदर पर्दा लगा हुआ है। हल्का सा पर्दा हटाकर जब मैंने कमरे के अंदर झांका तो वह थम चुकी थी। मेरे होश उड़ गए थे और मैं अपने कमरे में आ गई। मैं बहुत दुखी हुई थी कि किसी तरीके से मैं सो गई। माँ कपड़े सिलाई करती थी। उन्होंने अपनी एक दुकान बना रखी थी जहाँ न केवल हिजड़े बल्कि आम औरतों और मर्द उनसे कपड़ा सिलवाते थे और उनके पास और भी हिजड़े काम करते थे, जिससे उन लोगों को घर में घूम घूम कर फंक्शन में गाना नहीं गाना पड़ता था और सड़क पर भीख नहीं मांगनी पड़ती थी। कम से कम दुबई में तो यह लोग इज्जत से काम करते थे और आम लोगों को उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता था। मुंबई के उन दलाल के पास पहुंचकर मैं दुबई तक का सफ़र तय किया था और मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैं किसी तरीके से चंदा माँ के पास पहुंच गई थी, वरना मेरा वह हाल हो जाता अभी के हालत से कहीं ज़्यादा बुरा होता, क्योंकि मुंबई में जिस दलाल ने मुझे खरीदा था उसने मुझे कैद कर लिया था। वह मेरे पास आया, उसने मेरे गालों को पकड़ लिया और कहा, तेरी तो बहुत ऊंची कीमत मिलने वाली है। मैं देखने में गोरी चिट्टी और खूबसूरत थी पर बहुत दुबली पतली थी, क्योंकि छह भाई बहन होने के कारण मुझे ठीक से खाना नहीं मिलता था। दो तीन महीने तो उन लोगों ने मुझे वहीं पर कैद रखा और खूब खाने पीने को दिया था। एक पल तो मैं यही सोचने लगी थी कि कम से कम घर से अच्छा यहाँ मैं पेट भर खाती हूँ, लेकिन तीन महीने के अंदर मेरा वजन थोड़ा ठीक ठाक हो गया तो वह काला सा आदमी मेरे पास आकर कहा, अब वक्त आ गया है कि हम तुझे बेच दें। यह सोचकर तो मैं कांपने लगी थी। भले ही मैं बारह साल की थी पर काफ़ी समझदार थी, क्योंकि घर में भाई बहनों में से मैं सबसे बड़ी थी और घर का सारा कामकाज भी करती थी। वह लोग तो इंडिया से बाहर दुबई लेकर आ गए और दुबई की किसी शेख के हाथों मुझे बेच दिया था। मैं बहुत ही खूबसूरत से कमरे में नर्म बिस्तर में बैठी हुई थी और अपने घर का गंदा बदबूदार झोपड़ा याद कर रही थी। डर के मारे तो मानो मेरी जान निकली जा रही थी कि मेरे साथ अब यह लोग क्या करेंगे, क्या यह लोग मुझे अपने घर की नौकरानी बनाएंगे या मेरे साथ कुछ और गलत काम करेंगे, क्योंकि इन लोगों ने पैसे देकर मेरी कीमत अदा की थी तो अब मैं उनके गुलाम हूँ। यह सोचकर मैं अपनी बेबसी के लिए पछता रही थी। तभी कमरे का दरवाज़ा खुला और चार आदमी अंदर आ गए। अंदर आते ही वह मेरी तरफ गंदी नज़रों से घूरने लगे थे। वह मेरे एकदम करीब आ गए और धीरे-धीरे मारने लगे और मेरे जिस्म को स्पर्श करने लगे। उनके थप्पड़ से मैं अंदर से हिल रही थी और मेरी सांसें बंद हो रही थी। मुझे लगा कि इन चार लोगों को कैसे झेल पाऊंगी, मैं तो मात्र बारह साल की बच्ची हूँ। यह सोचकर मेरी आंखों से आंसू आ गए थे। वह लोग थोड़ी देर तक मुझे देखते रहे और फिर आपस में कुछ बात करके बाहर निकल गए और मेरी हालत इतनी बुरी हो गई थी कि मैं कुछ सेकंड तो सांस लेना ही भूल गई थी। उसके बाद उस कमरे में बैठी बैठी मैं उनका इंतज़ार कर रही थी कि मेरे साथ क्या गलत होगा और फिर मुझे पता नहीं कब नींद आ गई थी और मैं सो गई थी। जब मैं सुबह उठी तो मैं किसी और जगह पर थी। यह देखकर मैं काफ़ी घबरा गई क्योंकि मैं जहाँ सोई थी वह तो कोई और ही कमरा था। फिर मुझे यहाँ पर कौन लेकर आया और मेरे साथ क्या काम किया होगा। अब मेरे बदन के कपड़े भी चेंज हो गए थे। मैं जल्दी से उठकर सामने बनी बाथरूम में गई और फिर वहाँ पर अपने कपड़े खोलकर चेक करने लगी कि मेरे जिस्म के किसी अंग के साथ कुछ छेड़छाड़ तो नहीं हुआ, लेकिन मेरे समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था। घबराई सी मैं वापस कमरे में घूमकर उसका जायजा लेने लगी तो देखा कमरा बाहर से लॉक कर रखा था। सामने मुझे एक खिड़की नजर आई। मैंने बाहर झांका तो दिन निकल चुका था और घड़ी में उस वक्त नौ बज रहे थे। तभी दरवाज़ा खोलकर कोई अंदर आई। उसे देखकर पहले तो मैं बिल्कुल चौंक गई थी क्योंकि वह लड़की के कपड़े पहनी हुई थी, लेकिन जब उसने बात की तो उसकी आवाज़ काफ़ी भारी थी। तो मुझे अपने बचपन के दिन याद आ गए थे जब मेरे भाई बहन जन्म लेते थे तो हिजड़ी आकर नाच गाना करती थी। मेरे समझ में आया कि यह एक हिजड़ा है, जिस वजह से मैं और ज़्यादा डर गई। तभी चंदा माँ मेरे पास आई और कहा, तुम्हें अब डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम मेरे पास सुरक्षित हो बच्ची। उसने इतने प्यार से कहा था कि मैं अब अपने आप को रोक न पाई और फूट फूट कर रोने लगी। उन्होंने मुझे अपने बाहों में ले लिया था और कह रही थी, शांत हो जा बच्ची, अब सब ठीक हो जाएगा।
इतने दिनों बाद पहली बार किसी ने मुझे इतने प्यार से गले लगाया था। मेरे अंदर जज्बात उमड़ रहे थे। उन्होंने मुझे बचा लिया था। न जाने वह शेख मेरे साथ क्या सुलूक करता। चंदा माँ के साथ मैं उनके हर काम में मदद करने लगी और उसके बदले में वह मुझे पढ़ाने लगी थी। पढ़ाई से मेरा पहली बार नाता जुड़ा था। मेरी तालीम घर पर ही होती थी, पर मैं एग्ज़ाम देने बाहर जाती थी। यही सब कुछ पुरानी बातें सोचते सोचते मुझे कब नींद आ गई पता ही नहीं चला। और जब मैं सुबह आज उठी तो बाहर चंदा माँ के रोने की आवाज़ आ रही थी। उनके साथ और भी हिजरे की आवाज़ आ रही थी। सब रो रहे थे। घबराई हुई मैं उठ गई। कल रात ही तो चंदा माँ उस आदमी के साथ खुश नजर आ रही थी, आज क्या हो गया? जैसे ही मैं वहाँ पहुँची तो देखा चंदा माँ बैठी हुई है और उनके चारों ओर काफ़ी सारे हिजरे बैठे हुए हैं और सब रो रहे हैं। मेरे तो समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था कि आखिर यह लोग रो क्यों रहे हैं। तभी कोई चंदा माँ से कहा कि मर्द जात होते ही ऐसे हैं, धोखा देते हैं, हम हिजरों को कोई नहीं अपनाएगा, हमसे कोई शादी नहीं करेगा, इसलिए प्यार की चाहत ही बेकार है। कल मैंने चंदा माँ को कहते सुना था, उस आदमी से कह रही थी कि मैं तुमसे बहुत प्यार करने लगी हूँ, क्यों ना हम साथ मिलकर घर बसाएं, जरूर कुछ हुआ होगा। चंदा माँ जिस तरह से रो रही थी जैसे लग रहा था उनका दिल टूट गया हो। तभी पलक बोली, मैंने तुम्हें पहले ही सावधान किया था, यह हमारा इस्तेमाल करते हैं, हमें सपने दिखाते हैं, पर हमारे अधूरेपन की वजह से यह कभी भी हमसे शादी नहीं करेंगे, क्योंकि उनको भी औलाद का सुख चाहिए जो हम नहीं दे सकते। और यह जालिम समाज है जो हमें स्वीकार नहीं करता, चाहे हम अंदर से कितने भी अच्छे इंसान क्यों ना हो, पर इस दुनिया को हमारी कोई कदर नहीं है। हमारी एक कमी की वजह से हम धुतकारे जाते हैं। वह बोले जा रही थी और बाकी हिजरे रोए जा रहे थे। मुझे समझ आ चुका था यह लोग प्यार के लिए तरसते हैं, पर इन्हें प्यार नहीं मिल पाता। चंदा माँ उस आदमी से प्यार पाने के लिए रोज़ मुझे अपने कमरे में बुलाती थी, क्योंकि उन्हें अपने बदन में बाल पसंद नहीं था, तो मुझसे सारे बाल निकलवाती थी। लेकिन अगले दिन फिर से उनके शरीर में बाल निकल आता था और यह सिलसिला रोज़ रोज़ चलता था। उनके शरीर के हर हिस्से से बाल निकालने में मुझे शर्म आती थी, जिस वजह से मैं डर जाती थी। आज चंदा माँ रो रही थी तो मुझे ऐसा लगा कि मेरा दिल दर्द से छलनी छलनी हो रहा है। मेरी आँखों से आँसू आ गए थे और मैं रोते रोते चंदा माँ के पास पहुँच गई। उन्होंने मुझे अपनी बाहों से लगा लिया। मैंने कहा, माँ मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। मेरी माँ ने कहा, तूने जो इस आदमी को देखा था उस दिन, दरअसल मैं उसे प्यार करती थी। वह रोज़ मेरे पास आ जाता था, लेकिन जब मैं उससे शादी की बात करी तो उसने कहा मैं हिजरे से शादी नहीं कर सकता और मेरा दिल तोड़ के चला गया। मैं बस चाहती थी कि मेरा एक पति हो, एक बच्चे हो। बच्चे के रूप में तो तू मुझे मिल गई थी।
उस दिन मैंने तुझे देख लिया था जब मैं शेख के कपड़े की डिलीवरी करने गई थी। मैं उसे पैसे देकर तुझे अपने पास रख लिया था। तुझे माँ का प्यार देना चाहती थी। मुझे पता चला था किस तरह से तेरी माँ बाप ने तुझे बेच दिया है। तुझे पढ़ा लिखा कर अच्छे घर में शादी करवाना चाहती थी। हम दोनों खुलकर बहुत रोए। धीरे धीरे चंदा माँ शांत हो गई थी। मैं भी उनके काम में हाथ बटाने लगी थी। जब मैं 22 साल की हुई तो चंदा माँ मेरे लिए लड़का ढूँढने लगी थी। जब मैंने कहा था कि मैं आपके साथ रहना चाहती हूँ, शादी नहीं करना चाहती, पर हर अच्छी माँ की तरह उन्होंने मेरे अच्छे घर में शादी करवा दिया। मेरा ससुराल घर से एकदम पास था तो मैं रोज़ अपनी माँ से मिल लिया करती थी। और जब मुझे बच्चा हुआ तो मेरी माँ ने उस बच्चे को गोद में उठाया और रोते हुए कही, मैं नानी बन गई हूँ। मेरे बच्चे को बहुत सारी दुआएँ दी। लेकिन मुझे इस बात का गम हमेशा रहेगा कि मेरी माँ को जिस प्यार की तलाश थी वह उन्हें कभी नहीं मिल पाया। यह समाज ऐसा है, हमें भी चाहिए कि भगवान के बनाए सारे जीव मिलजुल कर रहे, सारे इंसान मिलजुल कर रहे और किसी की शारीरिक कमी की वजह से उन्हें अपनों से दूर न करें। दोस्तों, अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। Thank you.